नमस्कार जी, जय हिंद, मैं हूं raunak और आप देख रहे हैं Run Tantra. सबसे पहले आपको ब्रेकिंग न्यूज बता दें, India ENGLAND सीरीज में नहीं खेलेंगे BEN STOKES. जी हां, मेंटल वेलबींग के लिए लंबी छुट्टी ले रहे हैं वो, और इस टॉपिक पर हम आपके लिए आगे एक वीडियो जरूर बनाएंगे, लेकिन सबसे पहले India Sri Lanka सीरीज के बारे में बात कर लेते हैं। पिछले दो दिनों में ऐसी दो चीजें हुई हैं जिसमें से एक तो हमेशा होती आई है और होती रहेगी, जो है सीबीएसई बोर्ड रिजल्ट में लड़कियों का बाजी मार ले जाना, और दूसरी चीज जो कई सालों के बाद देखने को मिली है, यानी Sri Lanka का भारत के खिलाफ एक बायलैटरल सीरीज जीत जाना। चलो ये भी ठीक है, हम एक ऐसे टाइम में जी रहे हैं जहां धोनी भाई टिकटॉकियों वाला हेयर कट ले रहे हैं, राहुल द्रविड़ इंदिरा नगर के गुंडे बन गए हैं, और दिल्ली में बारिश के बाद भी मिंटो ब्रिज के नीचे पानी नहीं भर रहा है। <laughs> तो समझ लो कि Sri Lanka से भी हारना तो बनता था भैया। वैसे हमें खुश भी होना चाहिए क्योंकि सीरीज के पहले आधे लोग ये कह रहे थे कि भैया ये एक ऐसी श्रीलंकन टीम है, इसमें पुरानी वाली बात ही नहीं है, क्रिकेट की क्वालिटी कम होती जा रही है, ऐसे में क्रिकेट देखने में मजा नहीं आएगा। अब जब उन्होंने हमको हरा दिया है तो कल से पचहत्तर लीटर आंसू बहा चुके हैं ऐसे लोग। ऐसा नहीं होता है ना यार, मान लो कि Sri Lanka वालों ने बढ़िया खेला, लेकिन हमारे यहां भी कुछ अंडर परफॉर्मर थे। हम इस वीडियो के थ्रू किसी खिलाड़ी को दोष नहीं दे रहे हैं, हम तो बस कुछ ऐसे खिलाड़ियों का नाम बता रहे हैं जो अपने टैलेंट के हिसाब से अगर इस सीरीज में खेल जाते तो भैया Sri Lanka को पेल जाते, लेकिन खेल नहीं पाए। पर हां, उनका नाम लेने से पहले मैं My11Circle app का नाम लेना चाहूंगा। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाला है, और आपके भले की बात बता रहा हूं, करोड़पति बनना चाहते हैं शॉर्टकट में तो उस लिंक पर क्लिक करके My11Circle app को अपने फोन में डाउनलोड करो। India ENGLAND सीरीज शुरू होने वाली है, मिलकर उस पर टीम बनाएंगे, चैंपियंस की टीम को हराकर आपको करोड़पति बनने का मौका दिलाएंगे। और हां, फर्स्ट डिपॉजिट पे आप ट्वेंटी परसेंट कैशबैक पाएंगे। सपोज हजार रुपए डिपॉजिट किया तो उस पर बारह सौ रुपए मिलेगा आपको, है कि नहीं? फुल ऑन आपका फायदा है। इसलिए वापस से याद दिला दो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके डाउनलोड करो My11Circle app. और याद रखना, this game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. तो आइए बात करते हैं उन खिलाड़ियों की जो अपने टैलेंट के हिसाब से अगर खेल जाते तो हम Sri Lanka को टी ट्वेंटी में भी पेल जाते। लिस्ट में सबसे ऊपर जिनका नाम है वो है कैप्टन SHIKHAR DHAWAN. जी हां, वनडे में तो कड़क परफॉर्मेंस थी उनकी, क्या फॉर्म में दिखे, लेकिन टी ट्वेंटी में उनकी स्ट्राइक रेट कबाब में हड्डी बन गया। इसके अलावा माना कि कई खिलाड़ी आइसोलेशन की भेंट चढ़ गए थे और हमारे पास बैट्समैन नहीं थे, लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी में बॉलर्स को ठीक से रोटेट न करना हमें महंगा पड़ गया और हम एक ऐसा मैच हार गए जो शायद हम जीत सकते थे। खिलाड़ी नंबर टू हैं SANJU SAMSON. पिछले दस साल से सुन रहा हूं कि संजू धोनी के उत्तराधिकारी बनेंगे या उनमें बनने की काबिलियत है, और बात सही भी थी, लेकिन अगर मौके गंवाना एक ओलंपिक स्पोर्ट होता ना भाई साहब, तो संजू उसमें गोल्ड मेडल जरूर जीतते, क्योंकि इतने मौके गंवाए उन्होंने। पिछले दस मैचों में उनकी एवरेज तेरह से भी कम है। इतना टैलेंटेड बंदा और ऐसा रिकॉर्ड कम ही देखने को मिलता है, लेकिन संजू इसके सबसे बड़े एग्जाम्पल हैं। इस सीरीज में भी उन्हें तीनों टी ट्वेंटी मैचों में मौका दिया गया, लेकिन इंप्रेस वो एक में भी नहीं कर पाए। यही वजह है कि जिस खिलाड़ी को धोनी का उत्तराधिकारी माना जा रहा था, उसके बाद आए ऋषभ पंत और ईशान किशन अब उससे आगे निकल चुके हैं। तीसरे खिलाड़ी हैं पांडे जी। जी हाँ, MANISH PANDEY। पिछले कई सालों से पांडे जी टीम के अंदर बाहर ही रहे हैं। कोई खिलाड़ी इंजर्ड हो गया तो उसकी जगह मौका मिल जाता था। ऐसे में सारे क्रिकेट एक्सपर्ट यही मानते थे कि MANISH PANDEY को एक पूरी सीरीज मिलनी चाहिए। फाइनली वो मौका आ गया था। Sri Lanka सीरीज के सारे वनडे मैचों में पांडे जी खिलाए गए, लेकिन जिस तरह सूर्यवंशम में हीरा ठाकुर अपने पप्पा भानु प्रताप सिंह को इंप्रेस करने में नाकामयाब हुए थे, वैसे ही सीरीज के बाद पांडे जी भी फैंस के दिल में अपनी जगह बनाने में कामयाब नहीं हो पाए। खैर, अपने चैनल के एक पोल में जब कल हमने आपसे पूछा था भैया की गलती किसकी है, तो लोगों ने जवाब दिया कि कृणाल पंड्या की गलती है। जी हाँ, सच है कि कृणाल पंड्या को कोविड हो जाने की वजह से टीम INDIA के कई खिलाड़ी T20 series में मौजूद नहीं रह पाए और इस वजह से भुवनेश्वर को नंबर 6 और कुलदीप यादव को नंबर 7 पर बल्लेबाजी करनी पड़ी। लेकिन याद रखिए, कृणाल पंड्या ने बायो बबल ब्रीच नहीं किया था, नहीं किया था और नहीं किया था। और उन्होंने अगर ऐसा नहीं किया और फिर भी कोविड पॉजिटिव हो गए तो फिर उसमें उनकी काहे की गलती है। हाँ, कोई लापरवाही करी होती तो उनका नाम जरूर लेते, लेकिन फिलहाल हम टीम INDIA के सभी कोविड पॉजिटिव खिलाड़ियों को गेट वेल सून बोलना चाहेंगे और आपको यही बोलेंगे कि भैया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, Facebook पर देख रहे हो तो पेज को लाइक करना, instagram और टेलीग्राम पे भी राम राम बोलना। और BEN STOKES INDIA ENGLAND series से बाहर हो गया, उसके लिए कुछ लिखना है कि क्यों बाहर हो गया BEN STOKES, तो आप कमेंट में लिख सकते हो। बउआ के साथ इस पर एक तगड़ी वीडियो जल्दी लाएंगे, फिलहाल जाएंगे, कल आएंगे। टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।